अभी हम देखते हैं कि रिफ्यूज़ स्टूडेंट्स के लिए एग्जैक्ट डेट क्या है स्लॉट्स ओपन होने की। Welcome to my new video. मेरा नाम है Janhavi खड़गी, मैं यूएसए में अपना मास्टर्स कंप्लीट कर रही हूँ और मुझे आप में से कई लोग कमेंट करके पूछते हैं कि यूएस वीज़ा स्लॉट्स कब ओपन होंगे, एग्जैक्ट डेट क्या है, हमारा रिफ्यूज़ हो गया है, हम स्लॉट्स का वेट कर रहे हैं, अभी तक स्लॉट्स आए नहीं हैं। और मैं भी इस टॉपिक पे वीडियो नहीं बना रही थी क्योंकि यूएस एम्बेसी की तरफ से ऑफिशियली कुछ भी अनाउंस नहीं हुआ था, पर आपके इतने ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि मुझे वीडियो बनाना ही पड़ा क्योंकि बहुत ज़्यादा स्टूडेंट परेशान हो रहे थे। तो आज के वीडियो में बने रहिए, आज आपके जो भी डाउट हो गए सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे, जैसे कि वीज़ा स्लॉट्स कब ओपन हो गए, एग्जैक्ट डेट क्या है, रिफ्यूज़ल वालों के स्लॉट्स कब ओपन हो गए, एजेंट से बुक करना चाहिए वीज़ा स्लॉट्स या नहीं करना चाहिए, खुद से मिल जाएंगे या नहीं। तो आपके इसके अलावा भी कुछ भी डाउट हो गए तो वो भी सारे इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। वीडियो के एंड तक बने रहिए। ये वीडियो मैं थोड़ा लंबा बनाऊंगी पर इसमें आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, ऐसा मैं ट्राई करूंगी। वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, आज आपके सारे डाउट क्लियर होने वाले हैं, एक मिनट भी मैं आपका वेस्ट नहीं करूँगी। और ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई भी दूसरा यूएस वीज़ा स्लॉट्स के रिगार्डिंग अपडेट के बारे में वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि अगर आप फॉल इंटेक में जा रहे हो यूएस में, और ये फॉल इंटेक ऐसा होता है कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स यूएस में पढ़ने जाते हैं, तो इस टाइम में आपको स्लॉट्स भी देखने को मिलेंगे। और यूएस एम्बेसी ने अनाउंस किया था कि वो मिड मई से अगस्त तक स्लॉट्स रिलीज़ करेंगे। और अगर आप फॉल इंटेक में आ रहे हो तो आपका अगस्त के मिड में कॉलेज स्टार्ट हो जाएगा और मैक्सिमम स्टूडेंट जो है उनके अगस्त मंथ में ही कॉलेज स्टार्ट होंगे, या फिर किसी के कम या ज़्यादा हो सकते हैं। तो अभी मई और जून तो चला गया है और अभी आपके पास सिर्फ जुलाई मंथ है और फिर अगस्त मिड तक टाइम है। पर मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि हो सके तो जुलाई मंथ में आप अपना स्लॉट्स बुक कर लीजिए, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी। और अगर आपको नहीं मिला जुलाई मंथ में तो आपका यूएस में जाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो अभी हम बात करेंगे फ्रेशर स्टूडेंट्स के लिए, यानी कि जो भी यूएस में पहली बार वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहे हैं उन स्टूडेंट्स के लिए कि स्लॉट्स कब ओपन होंगे, डेट क्या है, एग्जैक्ट डेट। तो देखिए, जो भी पहली बार यूएस वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनको स्लॉट्स में कुछ प्रॉब्लम नहीं आएंगे, उनके लिए स्लॉट्स यूएस एम्बेसी ज़्यादा से ज़्यादा ओपन करते रहते हैं और हर वीक में आपको स्लॉट्स देखने को मिल रहे हैं। मेजर या फिर बल्क ओपनिंग नहीं हो रही है, पर आपको 100 स्लॉट्स तो आराम से देखने को मिलते ही है हर वीक में। और ज़्यादातर वीकेंड में अभी स्लॉट्स ओपन हो रहे हैं, जैसे कि सैटरडे संडे, तो इस टाइम पे आप एक्टिव रहिए। पर अगेन मैं यही क्लियर करना चाहूँगी कि अभी वीकेंड में स्लॉट्स देखने को मिल रहे हैं, पर कभी भी स्लॉट्स रैंडमली रिलीज़ हो सकते हैं, तो बस आपको थोड़ा एक्टिव रहना है।
तो ये रही फ्रेशर स्टूडेंट्स के यूएस वीज़ा स्लॉट्स के बारे में अपडेट। रिफ्यूज़ स्टूडेंट्स के लिए वीज़ा स्लॉट्स कब ओपन होंगे ये बताने से पहले मैं आपके साथ कुछ पॉइंट्स क्लियर करना चाहती हूँ। तो अगर आप फ्रेशर्स हो या फिर रिफ्यूज़ हो और अभी तक आप ट्राई कर रहे हो फॉल इनटेक में अपने स्लॉट्स के लिए, पर आपसे अगर स्लॉट्स बुक ही नहीं हो रहे हैं और अभी टाइम तो बहुत ही ज़्यादा कम है, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप एजेंट की हेल्प ले सकते हो या फिर आपको अभी एजेंट की हेल्प ले लेनी चाहिए, क्योंकि अगर आप खुद से स्लॉट बुक नहीं हो रहे हैं तो फिर आगे जाके भी आपके स्लॉट बुक नहीं होंगे, फिर आपको अपना सेमेस्टर डेफर करना पड़ेगा। या फिर अगर आपको कुछ भी करके फॉल सेमेस्टर में यूएस जाना है, आप डेफर बिल्कुल भी नहीं करना चाहते, यानी कि आप अपना एक सेमेस्टर और बढ़ाना नहीं चाहते, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप एजेंट की हेल्प ले लीजिए, वो भी जेन्युइन एजेंट की हेल्प लीजिए। नहीं तो फिर एजेंट पहले पैसे ले लेते हैं, फिर आपका कॉल उठाना बंद कर देते हैं, आपके मैसेज का रिप्लाई देना बंद कर देते हैं, फिर आप पैनिक हो जाते हैं। तो जेन्युइन आप एजेंट से ही स्लॉट बुक कीजिए। अगर आपको हेल्प चाहिए एजेंट के रिगार्डिंग तो आप मुझे इंस्टाग्राम में डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो। मैं तो आपको हमेशा सजेस्ट करती हूँ कि आप खुद से ही स्लॉट्स बुक कीजिए, पर अभी जो टाइम पीरियड है उसमें बहुत ही कंपटीशन है और बहुत कम स्लॉट्स ओपन हो रहे हैं, टाइम भी कम है। तो इस टाइम पे आपको अगर जाना ही है यूएस, ये सारी सिचुएशन है, तो आप एजेंट की हेल्प लेना ही बेटर ऑप्शन रहेगा। और अगर आप एजेंट से अपना स्लॉट बुक करते हो तो आप मिनिमम पकड़ के लीजिए कि 10 से 50 हज़ार के बीच में आपको एजेंट को पैसे देने पड़ेंगे। ये आपको ऐसे मैं रफ आइडिया बता रही हूँ, पर इतना बजट हो सकता है। तो अभी हमने फ्रेशर स्टूडेंट्स के स्लॉट्स कब रिलीज़ होंगे इसके बारे में बात की है और एजेंट की हेल्प लेनी चाहिए या नहीं। तो अब मेन हम बात करेंगे जिनका भी यूएस वीज़ा रिफ्यूज़ हुआ है उनके बारे में। आपको ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं देने वाली हूँ, तो अभी तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, ध्यान से सुनिए। तो अभी यूएस एम्बेसी की तरफ से रिफ्यूज़ वीज़ा स्लॉट्स के रिगार्डिंग क्या लेटेस्ट अपडेट आई है वो हम सबसे पहले देखते हैं। तो किसी ने यूएस एम्बेसी को पूछा है कि रिफ्यूज़ वीज़ा स्लॉट्स कब ओपन होंगे, तो उसमें यूएस एम्बेसी का हम रिप्लाई पढ़ते हैं और वो रिप्लाई का स्क्रीनशॉट मैं यहाँ पर अटैच कर दूँगी, तो आप भी पढ़ लीजिए, देख लीजिए। We continue to see high demand for student appointments. In the interest of fairness, we are committed to providing as many qualified students as possible with the chance to interview once before we open appointments for some students to interview a subsequent time. तो इस अपडेट में यूएस एम्बेसी ने डायरेक्टली तो कुछ बताया नहीं है, पर इनडायरेक्ट में थोड़ी बहुत चीज़ें क्लियर हो रही है, जो कि अभी मैं आपको बताती हूँ। तो इन्होंने यहाँ पर बोला है कि सम स्टूडेंट्स के लिए इंटरव्यू हो जाएगा। तो ये एक रियलिटी है कि यूएस एम्बेसी जो होती है बहुत फ्रेशर्स के ऊपर ज़्यादा ध्यान देते हैं और रिफ्यूज़ स्टूडेंट्स के लिए कंपैरेटिवली कम स्लॉट्स ओपन होते हैं। तो इस टाइम पे भी रिफ्यूज़ स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही कम स्लॉट्स ओपन होंगे। और मैं आपके साथ एक डिटेल शेयर करना चाहती हूँ रिफ्यूज़ वीज़ा स्लॉट्स के रिगार्डिंग। अभी तो आपको स्लॉट्स देखने को मिल रहे हैं जिनका वीज़ा रिफ्यूज़्ड हुआ है उनके लिए, पर ऐसा भी हो सकता है कि अगर आपका 2023 में वीज़ा रिफ्यूज़्ड हुआ है तो आपको 2024 के ही स्लॉट्स देखने को मिलेंगे। ऐसा हो सकता है, पर आप घबराइए नहीं क्योंकि अभी तक यूएस एम्बेसी की तरफ से ऐसा ऑफिशियल अपडेट तो नहीं आई है, पर ऐसा हो सकता है। और अगर ऐसा कुछ अपडेट भी आ गया तो मैं आपके साथ वो सबसे पहले शेयर करूंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अभी हम देखते हैं कि रिफ्यूज़ स्टूडेंट्स के लिए एग्जैक्ट डेट क्या है स्लॉट्स ओपन होने की। तो किसी ने पूछा है यूएस एम्बेसी को कि मेरा उनका कॉलेज 10 से 15 अगस्त के बीच में स्टार्ट होने वाला है, तो अपॉइंटमेंट मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो इस पे यूएस एम्बेसी का क्या रिप्लाई है हम देखते हैं। Appointments for previously refused students applicants will predominantly be for the last 2 weeks of August. If your program is currently scheduled to start before then, you should consider discussing your options with the school. Second update से हमें थोड़ी बहुत आइडिया हो रही है कि US visa slots refuse students के लिए कब ओपन होंगे। तो अगस्त में 15 से 20 तारीख को 15 से 20 तक स्लॉट्स देखने को मिलेंगे रिफ्यूज़ स्टूडेंट्स के लिए, पर चांसेस थोड़े कम है। और 20 से 21 तारीख तक आपको अगस्त के स्लॉट्स देखने के हाई चांसेस है। तो अभी ऐसा है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का मिड अगस्त में कॉलेज स्टार्ट होगा, पर स्लॉट जो है रिफ्यूज़र वीज़ा स्लॉट्स अगस्त के लास्ट 2 वीक को देखने को मिलेंगे। तो इसमें कॉलेज स्टार्ट हो रहा है आपका पहले और स्लॉट्स थोड़ा लेट से मिल रहे हैं, तो कॉलेज थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। पर मैं हमेशा आपको बताती रहती हूँ कि यूएस एम्बेसी ने ये ऑफिशियली अनाउंस किया है, पर स्लॉट्स आपको कभी भी देखने को मिल सकते हैं। भी स्लॉट्स ओपन रिलीज़ हो सकते हैं, या फिर आज रात को भी, या फिर 2 दिन बाद, या फिर 1 वीक बाद, कभी भी स्लॉट्स देखने को मिल सकते हैं। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप बहुत ज़्यादा एक्टिव रहिए और एजेंट की हेल्प लीजिए। आपने यहाँ तक वीडियो देखी तो आपको क्लियर तो हो ही गया होगा कि फ्रेशर्स के लिए तो आसानी से स्लॉट्स मिल जाते हैं, पर रिफ्यूज़ स्टूडेंट जो होते हैं उनको बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। तो अगर आप भी फ्रेशर स्टूडेंट्स हो, पहली बार यूएस का वीज़ा दे रहे हो, तो आप ट्राई कीजिए कि आपका वीज़ा रिजेक्ट ना हो, आप पहली बार में ही अपना यूएस का वीज़ा क्लियर कर लो। तो यूएस वीज़ा कैसे क्रैक करें, उसके टिप्स एंड ट्रिक्स क्या है, यूएस वीज़ा रिजेक्ट होने के रीज़न क्या है, इसके बारे में मैंने काफ़ी वीडियो बना के रखी है, तो वो आप देख सकते हो, इससे आपको काफ़ी हेल्प हो जाएगी। तो मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि 4 लाख वीज़ा स्लॉट्स आ रहे हैं, तो इसमें बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो गए। उनको लगा कि अभी एजेंट की हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं है या फिर आसानी से वीज़ा स्लॉट्स मिल जाएंगे, इतना भी परेशानी या फिर एक्टिव होने की ज़रूरत नहीं है। पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। 4 लाख वीज़ा स्लॉट जो है वो इस ईयर में रिलीज़ होने वाले हैं, तो वो अभी भी हो सकते हैं या फिर स्प्रिंग इंटेक में भी हो सकते हैं। उनका टारगेट है कि 2023 में टोटल 10 लाख वीज़ा स्लॉट्स यानी कि 1 मिलियन वीज़ा स्लॉट्स ओपन करे। तो और 4 लाख वीज़ा स्लॉट में भी सिर्फ स्टूडेंट्स के ही वीज़ा स्लॉट्स नहीं ओपन होंगे, उसमें J1, J2, B1 या फिर स्टूडेंट्स, ये सब वीज़ा स्लॉट्स इंक्लूड है। तो स्लॉट्स मिलने में तो हमेशा हमेशा प्रॉब्लम होती है क्योंकि स्टूडेंट्स यूएस में जाने के लिए बहुत ज़्यादा है और स्लॉट्स कंपैरेटिवली कम ओपन होते हैं। तो बस आपको एक्टिव रहना है, अपनी फ़ाइल रेडी रखनी है, कंटिन्यू मॉनिटरिंग करने रहनी है या फिर एजेंट की हेल्प लेनी है। तो ये सब कुछ आपके पास ऑप्शन है। तो ये आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए। आज मैंने एक वीडियो में आपको सारी जानकारी दे दी है, फ्रेशर, रिफ्यूज़, स्लॉट्स कब ओपन होंगे, कितने स्लॉट्स ओपन होने वाले हैं, स्टूडेंट्स के जो भी डाउट होते हैं उनका भी मैंने आपको आंसर दे दिया है। तो आपको मैं ऐसे शॉर्ट वीडियो बनाते जाऊँ या फिर ऐसे लॉन्ग वीडियो में ही सब कुछ एक्सप्लेन करते जाऊँ, ये भी कमेंट करके बताइए। तो बस इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। मिलते हैं जल्दी नए वीडियो में। Thank you so much for watching. Bye.